Good morning children. Today I am going to again explain you question answer of chapter 3. आपने कल भी पढ़ा था इसे, कल भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, आज फिर से एक्सप्लेन कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चों को याद नहीं हुआ होगा। आप लोग को बच्चों ये क्वेश्चन आंसर याद करना है और अच्छे से कॉपी में लिखना है। कुछ बच्चे बहुत अच्छे से लिखे थे और कुछ बच्चे जो हैं उतने अच्छे से नहीं लिखे थे, इसलिए आप लोग को अच्छे से ये लिख कर अपने कॉपी में रखना है और याद करना है। First question is why do we eat food? हम लोग भोजन क्यों खाते हैं? We eat food to live. हम लोग हम लोग ज़िंदा रहने के लिए भोजन खाते हैं। ये सुंदर से आप अपने कॉपी में ऐसे लिखिएगा। How does food help us? Food help us to grow. हम लोग को फूड बढ़ने में मदद करता है, ग्रोथ में मदद करता है, इसलिए हम लोग क्या करते हैं? फूड खाते हैं, भोजन करते हैं। What type of food should we eat? हमें कैसा भोजन खाना चाहिए? We should eat healthy food like fruits, vegetables etcetera. हम लोग को हेल्दी फूड खाना चाहिए। What type of food should we avoid? हम लोग को कैसा फूड अवॉइड करना चाहिए? अनहेल्दी फूड, जो कि अच्छा नहीं है स्वास्थ्य के लिए। जैसे जंक फूड्स जो होते हैं वो अनहेल्दी फूड होते हैं। उसी तरह से sweets, cold drinks, over cooked spicy food, ये सब भी क्या होते हैं? अनहेल्दी फूड होते हैं। When do we have three meals? हम लोग को कब कब भोजन करना चाहिए? We eat three meals in a day. एक दिन में तीन बार भोजन हम लोग करते हैं। सुबह ब्रेकफास्ट करते हैं, दोपहर में लंच करते हैं, रात में डिनर करते हैं। इस तरह से हम लोग को तीन बार भोजन लेना चाहिए। इस तरह का क्वेश्चन आंसर आपको आ सकता है आपके एग्ज़ाम में। तो आपको क्या करना है, इसको अच्छे से अपनी कॉपी में लिख लिए होगे सब, जो नहीं लिखे हो वो अच्छे से लिख लेना और लिख कर याद करना है, ठीक है। फिर से मैं आपको बोल रही हूँ इसको याद करने के लिए, क्योंकि ये क्वेश्चन आंसर आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। कुछ बच्चों की राइटिंग अच्छी नहीं थी, साफ नहीं लिखे थे, तो वैसे बच्चे अच्छे से फिर से लिख लेंगे, ठीक है ना। Okay, thank you.